हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक नया टॉपिक लेके आया हूँ, फ्रिडेल क्राफ्ट्स अभिक्रिया। फ्रिडेल क्राफ्ट्स अभिक्रिया दो प्रकार की होती है, पहली एल्किलीकरण और दूसरी एसिलीकरण। पहले एल्किलीकरण फ्रिडेल क्राफ्ट्स अभिक्रिया के बारे में बताता हूँ। एक तो ये जो एल्किल समूह है यहाँ पर जुड़ेगा, ये जो स्थिति है ये स्थिति ऑर्थो स्थिति है, और दूसरी जो स्थिति होगी वो ये होगी, दूसरी स्थिति जो है वो ये है जो कि इसकी पैरा स्थिति है। ये phenol है, ये जो एल्किल हैलाइड है, इस एल्किल हैलाइड का जो आर समूह है यहाँ पर जो कि इसका पैरा स्थिति है, और दूसरी स्थिति जो ये है जो इसकी पैरा स्थिति है, और ये जो स्थिति थी ये इसकी ऑर्थो स्थिति है, जो एल्किल समूह है वो यहाँ पर जुड़ा हुआ है, और इसकी जो ये स्थिति है पैरा स्थिति जहाँ पर एल्किल समूह जुड़ा हुआ है। एसिलीकरण, एसिलीकरण फ्रिडेल क्राफ्ट्स अभिक्रिया में क्या होता है, निर्जल A L C L three के आधिक्य में phenol की ये जो क्रिया है, phenol की क्रिया एसिड क्लोराइड या एसिड एनहाइड्राइड, एसिड एनहाइड्राइड इससे क्रिया होती है phenol की, तो ऑर्थो और पैरा स्थिति पर कीटोन प्राप्त होता है। ये phenol है, ये एसिड क्लोराइड है, निर्जल A L C L three आधिक्य में ऑर्थो हाइड्रोक्सी कीटोन प्राप्त होता है, पैरा हाइड्रोक्सी कीटोन प्राप्त होता है। ये ऑर्थो और ये पैरा। ये phenol है, ये एसिड क्लोराइड है, एसिड क्लोराइड है, यहाँ पर हम एसिड एनहाइड्राइड भी ले सकते हैं। एल सी एल थ्री है जिसकी अधिक मात्रा ली जाती है। ये समूह है यहाँ पर जो ऑर्थो स्थिति है वहाँ पर जुड़ता है, आर सी ओ ये ऑर्थो स्थिति पर जुड़ता है, दूसरी ये पैरा स्थिति पर जुड़ेगा। ये फ्रिडेल क्राफ्ट्स एसिलीकरण अभिक्रिया है। अब इसकी क्रियाविधि, एसिड क्लोराइड है जो A L C L three से क्रिया करता है, से जुड़ेगा A L C L three इस क्लोरीन से जुड़ेगा। एक क्लोरीन पर पॉजिटिव आ जाता है, A L C L three पर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, ये अलग हो जाता है और A L C L four ये माइनस अलग निकल जाता है, ये यहाँ पर जुड़ेगा। अब ये हाइड्रोजन बाहर निकलेगा और ये प्रोडक्ट प्राप्त हो जाएगा। Thank you for watching.